जब बिग बॉज सत्रा के कंटेस्टन्स की बात आती है तो अंकिता लोखंडे और विक्की ज्वैन के बारे में जरूर बात होती है शो में अपने खराब रिष्थे से कपल ने काफी हलचल मचाई थी इसकी वज़े से दोनों किसी न किसी कारण चर्चा में बने होए थे दोनों के बीट शो में कई बार ती की बहस होते दिखाई गई है कई बार तो ऐसा लगता था कि वो किसी भी बात पर कभी भी लड़ पड़ेंगे हाला कि बिग बॉट सत्रा से बाहर आते ही अंकिता लोखंडे और विकी ज्वेन ने अपने घर पर एक पार्टी रखी थी जिसकी फोटो अब सोशल मीडिया पे लगातार वाइरल हो रही है सल्मान खान की कॉंट्रोवर्शियल रियालिटी शो बिग बॉट सत्रा की ट्रॉफी मुनवर फारुकी ने अंकिता लोखंडे के हातों से चीन ली है वहीं अक्टरस टॉप स्वी में भी जगा नहीं बना पाई है जिसके कारण उनकी उदासी साफ उनके चहरे पर देखने को मिली थी सोशल मीडिया पे जो तस्वीरे वाइरल हो रही है उसमें अंकिता विकी की बाहों में दिखाई दे रही है और दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ सामने नज़र आ रहे है अपनी हार को भूल कर अंकिता लोकंडे ने विकी जुयान के साथ जम कर पार्टी की है इस पार्टी में बिग बॉस के कुछ एक्स कंटिस्टिंस भी नज़र आए है पार्टी में एक्ट्रस शृस्टी रोड को भी इन्वाइट किया गया था सोशल मीडिया पर बिग बॉस सत्रा की फाइनलिस्ट अंकिता लोकंडे के साथ कुछ तस्वीरे शेयर करते हुए श्रिश्टी ने अपने कैप्शन में लिखा बाकी करे शाइन, तू करे ग्लो यू वर नॉट देयर तू शो हाओ परफेक्ट यू आर यू परफेक्शन में की फो यू आर और यू आर यू वर बॉटिफल माइ लव वे आ सुपर प्राओथ तू यू यू आ दर विनर फो रस बेबी वल प्लेट अंकिता लोकंडे लव यू अंकिता और विकी जुयन की पार्टी में अंकिता लोकंडे की बेटी का रोल किया था निशांत भट भी पार्टी में नजर आए अंकिता और विकी के घर की पार्टी में समर्थ और निशांत भट भी एक दूसरे के साथ काफी मस्ती करते नजर आए है ग्रैन फिनाले के बाद अंकिता लोखंडे से मिलने के लिए अंजली आरोडा भी पहुंची थी